नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे पैरामाउंट कम्युनिकेशन पर। 45% ऊपरी लेवलों से 25 रुपए के लेवल से गिर चुका, 15 रुपए पर आ गया है ये शेयर। पंद्रह रुपए पचपन पैसे, पंद्रह रुपए पैंसठ पैसे B S E N S E का प्राइस। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट लेवल सत्रह रुपये दस पैसे के टूटने के बाद यहाँ पर डायरेक्ट हमको जो दिखा है वो सीधे इन लेवल्स पर आकर खड़ा हो चुका है स्टॉक। सबसे यहाँ पर अगर आप चार्ट देखेंगे तो सबसे मजबूत सपोर्ट पर है। चार्ट में हर चीज़ विजिबल है। चार्ट इसी वक्त हम देखने वाले हैं और इसे समझना बहुत ज़रूरी है। क्या करना चाहिए इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। चलिए दोस्तों पहले हम चार्ट को समझते हैं और बाकी के शेयर के साथ क्या हो रहा है। आपने अगर ध्यान दिया होगा, मैं आपको बता दूं, सिर्फ आप मार्केट में आप निफ्टी देख रहे होंगे ज़्यादातर, लेकिन अगर आप ब्रॉडर मार्केट मार्केट जो है देखें तो सारे केबल कम, cable communication share जो हैं वो कल के दिन यानी वेडनेसडे के दिन पाँच पाँच छः छः परसेंट के आसपास टूटे थे। साथ ही में लोअर सर्किट वाले भी स्टॉक थे। तो आज भी वही कंडीशन है, लेकिन आज गिरावट थमी हुई है। लेकिन जो छोटे शेयर्स हैं कम्युनिकेशन वाले केबल के, उन्होंने उनमें जो है वो आपको यहाँ पर लोअर सर्किट दिख रहा है। तो चलिए दोस्तों सारी चीज़ों को समझते हैं और तब हमको समझ में आया करना क्या है। चलिए दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों ये चार्ट है हमारे सामने पैरामाउंट केबल का। यहाँ पर paracable या जो भी आप बोले पैरामाउंट कम्युनिकेशन। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये है कि ये अब उन स्तरों पर आ गया, उन लेवल्स पर आ चुका है कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप ये समझिए कि ये वो जगह है जहाँ से एक सबसे बड़ी हमको तेजी हमको देखने को मिली थी। फिर हमने जो है स्तर छुए थे चौबीस रुपये बीस पैसे के। क्लियरली आपको यहाँ पर चार्ट पर विजिबल है। अभी 4.89% का यहाँ पर नेगेटिव सर्किट है। यहाँ पर यहाँ पर जो है लोअर सर्किट है। यहाँ पर काफ़ी बुरी बात है। कोई भी हो, ए टू जेड ऑपरेटर हो, जो भी है, मान के चलिए जो है, क्योंकि इतनी बड़ी सेलिंग जो है वो रिटेल तो नहीं कर पाएगा। और यहाँ पर छोटा शेयर है, छोटे वॉल्यूम होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक लौती बात नहीं है। कल जो गिरा उसका भी मैं आपको सिनेरियो बताता हूं, परसों जो गिरा उसका भी मैं सिनेरियो बताता हूं। यहां पर मैं क्लियरली आपको बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये सबसे पहले तो उन स्तरों पर आ चुका है जहां से तेजी स्टार्ट हुई। ये रेड लाइन आपको दिखाई दे रही होगी, अच्छे से अगर देखेंगे, देखिए क्लियरली आपको दिख रही होगी, क्लियरली ये जो रेड लाइन अभी आपको दिख रही है, ये देखिए कुल मिला के ये सपोर्टिंग लाइन एक हम मान के चल सकते हैं, चलना ही पड़ेगा। उम्मीद है आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। अब देखिए अब एमएसीडी क्या बोलता है, इसकी हम बात को अब हम सुनते हैं।
लगातार यहाँ पर सेलिंग है, एमएसीडी इंडिकेटर जो है वो आपको बता रहा है। ये देखिए रेड कैंडल है, यहाँ पर जो है हल्का सा रेड जो है हल्का सा हुआ था, यानी इसे क्या कहेंगे, यहाँ पर लाइट रेड जो है, तो यहाँ पर सेलिंग प्रेशर यहाँ पर कम हुआ था, फिर लगातार फिर दो दिन में सेलिंग प्रेशर हो गया। इसका भी एक रीज़न है, मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर आरएसआई भी चेक करते हैं। RSI RSI just wait a second, यहाँ पर आरएसआई अगर हम लगाकर देखेंगे, आरएसआई यहाँ पर, तो आरएसआई इस वक्त इतनी गिरावट के बाद कहाँ पर आरएसआई आ चुका है आपका 39.95 के आसपास, 39.95 के आसपास। तो यहाँ पर ये सिग्नल आपको जनरेट कर रहा है आरएसआई इंडिकेटर भी यही कह रहा है कि यहाँ पर सेलिंग ज़्यादा हो चुकी है, यहाँ पर ओवरसोल्ड में यार आ चुके हैं इस स्टॉक के अंदर, ओवरसोल्ड ज़्यादा हो गया है इस स्टॉक के अंदर। तो कुल मिला के ये कहना है आरएसआई का। अब ओवरसोल्ड का मतलब क्या है, यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल सकता है। मुझे लगता है कि आप लोग डरे होंगे कि ये स्टॉक कहीं अपना जो पुराना जो लेवल है, यानी जिन लेवल से मेरे ख्याल से जब चला था ये स्टॉक, उन लेवल्स पे ना पहुंच जाए, यानी आठ या नौ रुपये पर जो है वो ना पहुंच जाए, यही डर होगा। आठ या नौ रुपये देखिए ऊपर के अगर हम देखें पच्चीस रुपये के लेवल से लगातार गिरा है ये स्टॉक, लमसम लमसम 45% के आसपास का डाउनसाइड तो ऑलरेडी दिखा दिया। अब कितना गिराएंगे ये सोचने वाली बात है, और कितनी गिरावट आएगी। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूं, ये तो सबसे पहले आप मान के चलिए सपोर्टिंग लाइन है। अब यहाँ पर अगर ये नहीं टिका तो अब कहीं भी नहीं टिकेगा, ये फिर यहाँ पर बेकार हो जाएगा। फिर यहाँ पर फिर मैं यहाँ पर जो है अवॉइड करके चलिए, थोड़ा बहुत जिनकी पोजीशन हो होल्ड कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो लॉन्ग पोजीशन, जो हैवी बल्कि पोजीशन होगी, उनको डर है। क्लियरली यहाँ पर जो है यहाँ पर विजिबल है आपके सामने चार्ट पर। अब एक चीज़ यहाँ पे आप देखिएगा, आपने नोटिस किया होगा निफ्टी आप देख रहे होंगे, निफ्टी ऊपर जा रहा है, निफ्टी 120 पॉइंट खड़ा है। लेकिन अगर क्या आपने अपने डीमेट अकाउंट के आपने जो वॉच लिस्ट लगा रखी है जहां पर बहुत सारे शेयर्स होंगे, क्या आपने उन शेयर पर गौर किया? सारे के सारे नेगेटिव होंगे कल के दिन, यानी मैं बात कर रहा हूं वेडनेसडे के दिन, यानी पिछले यस्टरडे के दिन की मैं बात कर रहा हूं, जब इसने सत्रह रुपये दस पैसे तोड़कर सोलह रुपये दस पैसे के आसपास क्लोजिंग दे दी, सोलह रुपये या बीस पैसे के आसपास यहाँ पर क्लोजिंग हो गई थी इसकी। आपने देखा होगा सारे के सारे रेड थे, पूरा ब्रॉडर ब्रॉडर मार्केट पता है किसे कहा जाता है? स्मॉल कैप, यहाँ पर जो है छोटे छोटे शेयर्स, यहाँ पर जो है स्मॉल कैप हुए, मिड कैप, यहाँ पर लो मिड कैप अगर कहें तो ब्रॉडर मार्केट, जहां तक मैं सही हूं तो ब्रॉडर मार्केट यहीं कहा जाता है। पूरा का पूरा ब्रॉडर मार्केट कल के दिन डाउन था, कुछ नहीं चल रहा था ना। रिलायंस इतना ऊपर था, पंद्रह रुपए ऊपर था, तो निफ्टी खींच कर ले जा रहे थे ये लोग, ठीक ना। सिर्फ निफ्टी खींच रहे हैं, बाकी शेयर्स ऊपर आ ही नहीं रहे हैं। रियलिटी यही है।
आप अभी मैं दिखाऊंगा बाकी केबल शेयरों में क्या हुआ, बाकी शेयर, केबल शेयर जो है वो भी नीचे है। कल क्या हुआ था, किसी में 10% का लोअर सर्किट है। सारे केबल शेयर की मैं बात कर रहा हूं, ना कि पैरामाउंट केबल की। आप कहेंगे पैरामाउंट केबल में ही यहाँ पर गिरावट आ रही है, नहीं, सारे के सारे केबल, सारे के सारे केबल शेयर्स जो हैं वो गिरे हुए थे। चाहे आपको पॉलीकैब उठा लो, चाहे कोई ए टू जेड आप कोई भी उठा लीजिए, सभी में गिरावट थी। कोई 5% गिरा था, कोई 10% गिरा था, कोई 3%, कोई 4%, ऐसा कोई स्टॉक था ही नहीं जो ग्रीन में हो, ग्रीन में। तो उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा क्लियरली। ये उन लेवल्स पर अब पहुंच गया है। अब ये, ये वो लेवल है कि यहाँ पर जो है सपोर्ट मिल गया तो मिल गया, नहीं तो फिर यहाँ पर सेलिंग आ सकती है। और कुल मिला के ये मैंने यहाँ पर पूरी तरह से मेरे को कहना है, यहाँ पर ये टोटल यहाँ पर जो है ऑपरेटर स्टॉक है। ऑपरेटर यहाँ पर जो है फॉलो कर रहा है, जो कुछ भी कर रहा है ऑपरेटर, खेल रहा, कूद रहा, जो भी कर रहा है यहाँ पर है। और मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है सर्किट आज के दिन जो है वो खुल जाएगा और यहाँ पर जो है लग जाए, क्योंकि यहाँ पर आप देखिएगा सर्किट पर जो है, सर्किट पर जो शेयर है वो काफ़ी लो वॉल्यूम है। तो यहाँ पर लगता है कि यहाँ पर शायद जो है वो शायद तेज़ी यहाँ पर आ जाए, शायद पैरामाउंट केबल का जो शेयर है वो यहाँ से कवर हो जाए। अब चलिए मैं आपको आगे जो है और चीज़ें मैं दिखाता हूँ जिसे आपको देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी के केबल शेयर देखिए। तो दोस्तों ज़रा देखिए यहाँ पर केबल शेयर्स में गए पीएस देखिए, ये देखिए पॉलीकैब 0.1% है। कल यहाँ पर लमसम लमसम 3 से 4% के आसपास की गिरावट थी। आप यहाँ स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज ही देखो यहाँ पर नीचे है, तो ये तो ब-, काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े शेयर्स हैं। पैरामाउंट के बराबर का शेयर देखते हैं तो एक ही एक यहाँ पर जो है अक्स ऑप्टिकल फाइबर है। इसमें इस वक्त अभी का मैं बता रहा हूँ, अभी का सीन बता रहा हूँ, सिनेरियो मैं आपको बताऊँ। मैं अभी एक वीडियो इसके ऊपर अभी मैंने डिलीट कर दी, अक्स ऑप्टिकल फाइबर के ऊपर नहीं, पैरामाउंट केबल के ऊपर, ये मैं दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये अभी लोअर सर्किट पर था, मैं आपको बताऊं 3% अब बताइए अब आ चुका है, तो 4.5% का यहाँ पर लोअर सर्किट लगा था, अभी 3% पर ट्रेड कर रहा है। तो आपका कुल मिला के मुझे इतना लगता है कि यहाँ पर जो है आज पैरामाउंट केबल भी यहाँ पर रिकवर हो सकता है। शायद यहाँ पर जो है पिछली बार 15 रुपए के आसपास आया था जब गिरा था, फिर उसके बाद 18 रुपए के आसपास गया था, अठारह साढ़े अठारह के आसपास गया था, उसके बाद फिर से गिरावट आ गई थी। अभी भी इन्हीं लेवल्स पर है एकदम। देखिए चार्ट पे जो दिख रहा है हम उसी हिसाब से चल सकते हैं। देखिए अंदर की चीज़ हमको नहीं पता, हम लोग रिटेल लोग हैं भाई साहब, हम लोग को इतना नहीं पता होता है और ना पता भी कर पाएंगे। जो चार्ट पे दिख रहा है वही है। तो चार्ट के हिसाब से जो है यहाँ पर सपोर्ट आपको मिलना चाहिए। देखा आपने चार्ट अभी, अगर आपने सही से देखा होगा थोड़ा ही सा था, अगर आपने सही से देखा हो तो आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से जो है कुछ भी हो सकता है इस शेयर में, लेकिन यहाँ से कुल मिला के अगर हम बात करें, कुल मिला के अगर हम बात करें यहाँ पर जो है, तो आपको यहाँ पर शायद Q1 तक तो आपको देखना होगा, क्योंकि आपने अगर देखा हो कि 2021 मार्च की जो रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बेहद ख़राब आए थे, स्टॉक में तेज़ी हो गई थी, शेयर होल्डिंग तभी आ गया था। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जो आया था इसके अंदर का शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो मैंने आपको बताया था कि एफआईआई जो है वो सारे के सारे इस शेयर से निकल चुके हैं। तो कुल मिला के मोटा मोटी ये बात है कि यहाँ पर जो है अनडिसाइसिव है, सारी की सारी चीज़ें जो है एकदम उस लेवल पर आ चुकी हैं जहाँ से हमने चलना स्टार्ट किया था, जैसा कि चार्ट पर भी विजिबल है, आपने देखा ही होगा। अब कुल मिला के यहाँ पर जो है जैसा आपको लग रहा हो वैसा आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको रिस्क लेने की क्षमता नहीं है तो प्लीज़ आप इसमें छोटी क्वांटिटी यहाँ पर जो है रखें, अगर रखना चाहें, नहीं तो आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। जो लॉन्ग टर्म की सोच कर बैठे हैं तो वो फिर होल्ड करें इस शेयर को। Q1 का रिजल्ट अभी आने वाला है कुछ ही दिनों में, यहाँ पर शायद मेरे ख्याल से बीएसई की साइट पर डेट आ चुकी होगी, लेकिन यहाँ पर मनी कंट्रोल भी दिखा नहीं रहा था, डेट तो मैंने अभी यहाँ पर दिखाई नहीं। तो कुल मिला की बात यहाँ पर यह आती है, जो लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं वही इस शेयर में रहें तो आपका ठीक है, क्योंकि 45% टूट चुका है ऊपर के लेवल से ये स्टॉक। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या टूट जाए टूट जाएगा, तो यही एक चीज़ यहाँ पर आती है। और देखिए आरएसआई भी यहाँ पर कह रहा है कि ओवरसोल्ड जोन में, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको जो है सपोर्ट मिल सकता है। तो उम्मीद है आपको ये पूरा यहाँ पर जो है किस्सा यहाँ पर समझ में आ गया होगा। सेलिंग प्रेशर किसी बड़े फंड हाउसेस की वजह से यहाँ पर नहीं है। नोमुरा की तरफ से एक टाइम में था जब वो तेईस या चौबीस रुपए के आसपास था, वहाँ से ये सेलिंग प्रेशर जो है वो ख़त्म हो चुका है नोमुरा का। नोमुरा अपना जो है बेच बाच के जो है निकल गया निकल गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो है, अब यहाँ पर किसी की तरफ से यहाँ पर कोई भी डाटा निकल के नहीं आया, किसी ने यहाँ पर सेल किया है, कोई यहाँ पर एक्चुअली होल्ड भी नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, प्रमोटर अपना हिस्सा दो परसेंट बढ़ा चुके हैं। एक कौन से क्वार्टर में लमसम लमसम ये मार्च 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 में हमको ये डाटा आया था, जब मार्च का शेयर होल्डिंग पैटर्न आया तब उसमें लिखा था कि 62 परसेंट कर दिया, साठ से बढ़ाकर, तब से लेकर अब तक जो है दो दो परसेंट यहाँ पर जो होल्ड ही कर रहे हैं। तो कुल मिला के आपके सामने पूरी बात है। यहाँ पर जो है टेक्निकली मैंने आपको बता दिया, फंडामेंटली यहाँ पर जो है स्ट्रॉन्गनेस नहीं है, जो कि हमने तेईस रुपये चौबीस रुपये पर ही बात करी थी कि फंडामेंटल यहाँ पर जो है ये इसके फाइनेंशियल बिगड़ गए हैं, ये रिजल्ट अच्छा नहीं आया है, तेज़ी भी हो गई थी उस वक्त स्टॉक में, तब वहाँ पर जो है अब यहाँ पर है। तो दस रुपये के आसपास की यहाँ पर जो गिरावट है बहुत बड़ी गिरावट है, तो इसको समझना पड़ेगा। शायद यहाँ पर जो है आसपास यहाँ पर सपोर्ट मिले और शायद यहाँ पर जो है आज के दिन यहाँ पर जो है ऊपर की लेवल जो है वो दिखाई दे, तो उसी हिसाब से चलिएगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ पूछना है, कुछ समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पूछ लीजिएगा। अगर आपको कुछ पता है, कुछ कहना चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा, प्लीज़ इसके बारे में ज़रूर बताइएगा।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल करिएगा सब्सक्राइब प्लस बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन जो है वो आपके पास आते रहे। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।